प्रधानमंत्री जी ने ये कहा कि 2022 का जो कैलेंडर वर्ष है वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज के आधार पे वंडरफुल ईयर रहा। प्रधानमंत्री जी, मैं आपको सात बिंदु बताऊंगा और आप बताइए कि ये वंडरफुल ईयर था कि ड्रेडफुल ईयर था। Point number one, per capita income में भारत का स्थान 142वां है आईएमएफ के अनुसार एक देशों में, मतलब हम 142nd पोजीशन पर है 197 कंट्रीज में। प्रधानमंत्री जी, ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, भुखमरी में हमारी रैंक 107वीं है 121 देशों में। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? पूरे एशिया में अफगानिस्तान के अलावा सब देशों की रैंकिंग हमसे बेटर है। प्रधानमंत्री जी, भले ही वो बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, नेपाल हो, श्रीलंका हो, ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमसे बेटर कर रहे हैं। ये वंडरफुल चीज है या ड्रेडफुल चीज है? जो बेरोजगारी है निरंतर देश में साढ़े आठ प्रतिशत पर बनी हुई है, शहरी क्षेत्रों में दस प्रतिशत है। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? ध्यान रहे 2011-12 में बेरोजगारी की दर 2.2 प्रतिशत थी। 2022 में रुपया एशियन बास्केट की वर्स्ट परफॉर्मिंग करेंसी रही, 10 प्रतिशत से ज्यादा की गिरावट एक साल में रुपये की कीमत में आई। प्रधानमंत्री जी, ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? दुनिया की सारी रेटिंग एजेंसीज, भले ही वो आईएमएफ हो, वर्ल्ड बैंक हो, फिच हो, भले ही वो स्टेट बैंक हो, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो, सब ने जो मौजूदा वित्तीय वर्ष के जीडीपी ग्रोथ का फोरकास्ट किया था उसको रिवाइज करके नीचे गिराया। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? महंगाई की दर पिछले 11 महीनों में से 10 महीने रिजर्व बैंक का जो आउटर लिमिट का टारगेट है 6%, उससे ज्यादा बनी हुई है। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? कच्चे तेल की कीमतों में 32 डॉलर प्रति बैरल की कमी होने के बावजूद अंतिम उपभोक्ता को एक पैसे का फायदा नहीं मिला। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? एक साल में दूध की कीमतों में 5 दफा बढ़ोतरी की जाती है। आज ही दूध की कीमत 2 रुपए प्रति लीटर से दिल्ली में बढ़ जाती है। ये वंडरफुल है या ड्रेडफुल है? एक्सपोर्ट गिर रहे हैं, ट्रेड ट्रेड डेफिसिट बढ़ रहा है। प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं वंडरफुल ईयर है। प्रधानमंत्री जी, ये वंडरफुल नहीं, ड्रेडफुल ईयर है।